तो यार आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि वर्क फ्रॉम होम में क्या रहता है, कैसे मेरा दिन जाता है as a software engineer product based company में। आपको पूरा हाई लेवल आइडिया आ जाने वाला है कि कैसे काम होता है, क्या काम होता है। काम भी करूँगा और आपको सारी इन्फॉर्मेशन भी देता रहूँगा। बहुत कुछ आपको जानने को मिलने वाला है, तो वीडियो ज़रूर एंड तक देखना। देखो यार, अब मैं सबसे पहले क्या करूँगा, अभी मैंने जस्ट लॉगिन किया तो सारे मेल्स चेक कर लूँगा। वर्क स्पेस पे जाके जो भी किसी का मैसेज आया हो तो उसको रिप्लाई कर दूंगा, ताकि काम का कुछ हो तो डिले ना हो। अब देखो, सारी कंपनीज में वर्क स्पेस टूल यूज़ होते हैं मैसेजिंग के लिए, बातें करने के लिए, इंटरनल कनेक्ट करने के लिए। स्लैक हो गया, स्काइप हो गया, हैंगआउट्स हो गया, तो बहुत सारे ऐसे टूल्स हो सकते हैं जो अलग अलग कंपनीज में अलग अलग यूज़ हो सकते हैं। ठीक है, तो मेल्स चेक कर लेता हूँ पहले और किसी का मैसेज हो तो उसको रिप्लाई कर देता हूँ। फिर मैं आपको बताता हूँ कि प्रोडक्ट बेस्ड कंपनीज में कोडिंग कैसे रहता है, कैसे वो पर्सनल प्रोजेक्ट से पूरा अलग है या एक्स्ट्रा चीज़ें हैं, क्या पूरी सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट लाइफ साइकिल रहती है, वो सब कुछ आपको बताऊँगा। ठीक है, पर पहले मेल्स चेक कर लूँ और मैसेजेस का रिप्लाई कर देता हूँ। अब क्या करना है, अगर आपका कोई टास्क है, अगर आप कोई फीचर पे काम कर रहे हो तो उसका काम स्टार्ट कर दो, क्योंकि आपने उसकी डेडलाइन दी होगी। देखो फीचर का काम कैसे स्टार्ट होता है प्रोडक्ट बेस्ड कंपनीज में, मोस्टली सारी कंपनीज में यही होता है फॉलो, इसलिए हाई लेवल पे बताता हूँ कि कोई भी फीचर जब आता है, ठीक है, प्रोडक्ट में कोई भी फीचर जब बनाना होता है तो प्रोडक्ट रिक्वायरमेंट आती है प्रोडक्ट मैनेजर से। प्रोडक्ट मैनेजर बोलता है कि यार ये फीचर है, इसका ये बिजनेस इम्पैक्ट है, इसको ऐसे बनाना है। अभी मैं स्पेसिफिक टू you आई ही बता रहा हूँ, बट इसमें बैक एंड फ्रंट एंड दोनों इन्वॉल्व रहते हैं। ठीक है, तो फिर डिज़ाइनर से आपको स्क्रीन्स मिलेगी कि यार ऐसी ऐप बनानी है या ऐसी वेबसाइट बनानी है, ऐसी वेब ऐप बनानी है, ये डिज़ाइन है, ये फंक्शनलिटीज़ रखनी है, वो सारा कुछ प्रोडक्ट रिक्वायरमेंट से आएगा, डिज़ाइनर से आएगा। आपको फिर डिस्कशंस करने हैं बैक एंड के साथ, प्रोडक्ट के साथ, डिज़ाइनर के साथ। अगर कुछ भी डाउट हो कि यार इसको तो ऐसे कर सकते हैं, आप अपना इनपुट दे सकते हो कि यार यहाँ पे ऐसे करेंगे तो अच्छा लगेगा। अगर कुछ इम्प्रूवमेंट है तो वो बता सकते हो। अभी ये हो गया एक्सपीरियंस के लिए। ठीक है, अगर आप एज अ फ्रेशर ज्वाइन करते हो, डायरेक्ट पूरा फीचर नहीं दे देंगे, छोटे छोटे टास्क देंगे कि यार ये चीज़ करनी है, जिससे आप कोड बेस से पहले फेमिलियर हो जाओ। एक बार कोड बेस से फेमिलियर हो गए फिर आप फीचर पे जंप कर सकते हो। और हाँ, आपको जैसे जैसे काम मिलता जाएगा आपको ऑन the way ही सीखना पड़ेगा वो कुछ। बड़ी कंपनीज में टाइम देंगे, बट अगर आप अर्ली स्टेज स्टार्टअप ज्वाइन करते हो या फिर कोई प्रोडक्ट बेस्ड कंपनी ज्वाइन करते हो जिसकी मार्केट में पोजीशन थोड़ी ऊपर है, तो उनमें उतना आपको टाइम नहीं देंगे अलग से कि यार ये पढ़ लो फिर काम करो।
आपको साथ में ही काम करना पड़ेगा, क्योंकि जब आपका इंटरव्यू लेंगे तभी आपका सारा चीज़ ये टेस्ट हो जाएगा कि यार आपको कितना आता है, कितना टेक्निकल नॉलेज है, कितना आप चीज़ों को समझ पाते हो। चलो ये हो गया, बट अब फीचर पे कैसे काम करना है वो बता देता हूँ। प्रोडक्ट से रिक्वायरमेंट आएगी, फिर आपका पूरा S D L C cycle चालू होगा। उसमें क्या होगा, एक डिज़ाइन डॉक्यूमेंट बनाना पड़ेगा कि आपका हाई लेवल कैसे फ्लो रहेगा, लो लेवल कैसे फ्लो रहेगा। हो सकता है कुछ कंपनीज में क्यू ए ना हो, आपको खुद ही डेव टेस्टिंग से सारा कुछ अच्छे से टेस्ट करना पड़े और फिर उसको रिलीज़ कर दो। ठीक है, तो डॉक्यूमेंट बन गया, एस्टिमेट्स तैयार हो गया, आपको टास्क पता चल गया कि यार ये टास्क मेरे को करने हैं, और उसके बाद फाइनली डेवलपमेंट स्टार्ट करना होता है। पर यार इस पे मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बनाया हुआ है, आप उसको ज़रूर देखो ताकि आपको आइडिया आ जाए कैसे अच्छे से काम होता है। ठीक है, तो यार जस्ट अ सेकेंड में ये चालू कर देता हूँ। देखो ये मेल्स आ रहे हैं। ठीक है, तो ये हो गया पूरा S D L C cycle on a high level. अब मैं थोड़ा काम कर लेता हूँ। तो यार मैं इस वीक ऑन कॉल हूँ। ऑन कॉल अगर आपको नहीं पता तो वो भी एक रहता है, उसमें क्या होता है वो मैं आपको लंच के बाद बताऊंगा अच्छे से। ठीक है, तो अभी मेरे को प्रोजेक्ट पे भी काम करना है और ऑन कॉल के भी थोड़े टास्क है वो भी करने हैं। तो अभी मैं प्रोजेक्ट के टास्क पहले कर लूँ फिर आपसे बात करता हूँ। टीम्स में स्टैंड अप भी होते हैं कि आपका जो भी काम है, आपको जो भी असाइन हुआ है, आपको उसका अपडेट देना पड़ता है कि कितना काम हो गया है, क्या काम बाकी है। अगर आपको कोई प्रॉब्लम आ रही है तो आप वो डिस्कस कर सकते हो ताकि आपको हेल्प मिल जाए। मोस्टली इस मीटिंग में सारे टीम मेंबर्स आके अपडेट देते हैं। अब किसी किसी कंपनीज में या किसी किसी टीम्स में दो बार स्टैंड अप होगा, एक सुबह होगा, एक शाम को होगा, किसी किसी में एक बार होगा, किसी किसी में ऑल्टरनेट डेज पे होगा। तो ऐसा सब चलता रहता है। ठीक है, वो अब टीम में कैसा प्रोजेक्ट है, कितनी अर्जेंसी है, क्या फॉलो करते हैं, वो सब अलग अलग रहता है। जो भी स्क्रम या अजाइल मेथोडोलॉजी फॉलो करता है वो सारी कंपनीज में होगा। देखो पूरे दिन कोडिंग तो नहीं होगा, बहुत सारी मीटिंग्स हो सकती है, इंटर्न्स या फ्रेशर्स में कम होगी, बट आगे जाके इन्वॉल्वमेंट उतना ही होगा। एक बार आपको सिस्टम का आइडिया आ गया, कोड बेस के बारे में पता चल गया, तो फिर मीटिंग्स में भी उतना ही इन्वॉल्वमेंट होगा। ऐसे नहीं होगा कि पूरे दिन कोडिंग ही होता रहेगा। टीम मीटिंग्स में टाइम जाएगा, डिस्कशंस में टाइम जाएगा, ऑन कॉल में टाइम जाएगा, पी आर रिव्यूज में टाइम जाएगा, ये सब कुछ होगा। ठीक है, सिर्फ कोडिंग नहीं होगा, तो उसको भूल जाओ। तो यार मेनली यही है। I think मैंने ऑलमोस्ट सारा कुछ कवर कर लिया है, बट अभी तो आधा दिन पूरा बाकी है। अब मैं बीच बीच में स्क्रीन में इसीलिए देख रहा हूँ क्योंकि अगर कुछ मैसेजेस आ जाए इंपॉर्टेंट तो मेरे को रिप्लाई करना पड़ेगा। अब वापस मैं प्रोजेक्ट पे फोकस करता हूँ, फिर आपसे मिलता हूँ।
अगर आप कोई भी प्रोडक्ट बेस्ड कंपनी में जा रहे हो, उनका जो भी टेक स्टैक है, हो सकता है आपने उसके लिए अप्लाई किया हो बट आपको कोई और टेक स्टैक पर भी काम करना पड़ सकता है। टेक स्टैक नहीं बट कोई और लैंग्वेज में भी काम करना पड़ सकता है, ठीक है। इसलिए खुद को एक लैंग्वेज से रेस्ट्रिक्ट मत कर दो कि यार मैं तो बस इसके लिए अप्लाई किया तो बस यही करूँगा। कुछ कुछ कंपनीज में हो सकता है कि आपको बस उसी लैंग्वेज में काम करना हो, बट अगर आप as a front end engineer, as a software engineer apply कर रहे हो तो फिर मल्टीपल लैंग्वेजेस आ सकती है, जो भी उस कंपनी में टेक स्टैक यूज़ हो रहा है उसके रिलेटेड, ठीक है। तो कभी भी एक लैंग्वेज से रेस्ट्रिक्ट मत करना। हो सकता है कुछ टाइम आपको लग जाए दूसरी लैंग्वेज को समझने के लिए, सीखने के लिए, बट ये एक पॉइंट है। दूसरा पॉइंट मेरे को ये बताना था, कभी कभी हो सकता है कि आपके पास काम थोड़ा कम हो कम हो पर वर्कलोड उतना ज़्यादा ना हो, और कभी कभी हो सकता है कि बहुत वर्कलोड हो, आपको थोड़ा स्ट्रेच भी करना पड़े। वर्क फ्रॉम होम में तो ये काफ़ी होगा कि आपको थोड़ा ज़्यादा स्ट्रेच करना पड़ रहा है, तो ऐसा भी हो सकता है। और इसके अलावा तीसरा पॉइंट मेरे को ये बताना था कि जैसे जैसे आपका एक्सपीरियंस बढ़ेगा वैसे वैसे रिस्पॉन्सिबिलिटी भी बढ़ेगी, तो उसके लिए भी आपको प्रिपेयर रहना पड़ेगा। जैसे जैसे आगे पोजीशंस पे जाओगे वैसे रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ भी ज़रूर बढ़ेगी। अब मैं क्या करूँगा, थोड़ा काम है वो ख़त्म करता हूँ और उसके बाद जाता हूँ लंच ब्रेक पे। जाता हूँ मतलब घर पे ही करूँगा, लंच करूँगा और फिर आपसे मिलता हूँ। तो गाइस फाइनली लंच हो गया है, अच्छे से कर लिया। अब देखो यार मेरे को अब दो काम करने हैं। जैसे इस वीक मैं ऑन कॉल हूँ तो मेरे को अब अभी दो रिलीजेस करनी है और उसके बाद ऑन कॉल के कुछ टास्क है तो वो करने हैं। अब मैं आपको बताना चाहता हूँ कि यार ऑन कॉल के टास्क में क्या रहता है और ऑन कॉल की रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ क्या रहती है। एक हाई लेवल पर ही बताऊंगा ताकि आपको आइडिया आ जाए, जो सारी कंपनीज में होता ही है। जो भी प्रोडक्ट बेस्ड कंपनी में अगर आप जाओगे तो आपको देखने को मिलेगा। तो यार देखो ऑन कॉल में मोस्टली क्या रहता है कि सिस्टम की स्टेबिलिटी और सिस्टम को मॉनिटर करना आपको आना चाहिए। अगर कुछ इशू आ गया तो आपको देखना आना चाहिए कि यार क्या इशू आया है, कहाँ से इशू आया है और कैसे इशू को फिक्स कर सकते हैं। अब इसके related alerting monitoring tools use होते हैं सारी कंपनीज में, सब कंपनीज में अलग अलग यूज़ हो सकते हैं, तो उसके रिलेटेड आपको नॉलेज होना चाहिए। ऑफकोर्स वो हो जाएगा जब आप कंपनी में जाओगे तब, एक बार काम करना स्टार्ट करोगे तब। तो ये हुई मोस्टली हाई लेवल पर रिस्पॉन्सिबिलिटीज की क्या आपको करना पड़ सकता है। एक सेकेंड गाइस, कुछ मैसेज आया इसलिए मैं बस रिप्लाई कर देता हूँ। ओवरऑल हाई लेवल पे यही रिस्पॉन्सिबिलिटीज रहती है, सिस्टम को मैनेज करना, स्टेबल रखना, मॉनिटर करना, अगर कुछ इशू आए तो उसको देखना, सिस्टम को कैसे और ज़्यादा इंप्रूव कर सकते हैं, कैसे स्टेबल रख सकते हैं, उसके रिलेटेड अगर कुछ टास्क है तो आप वो कर सकते हो। ज़्यादा डीप में नहीं जाएंगे। चलो अब तो मैं दो रिलीज़ करके आता हूँ और कुछ ऑन कॉल के टास्क है, तो थोड़ी देर बाद मिलते हैं।
तो गाइस ऑन कॉल के टास्क ऑलमोस्ट ख़त्म हो गए हैं, डिप्लॉयमेंट भी बस ख़त्म होने ही आया है। उसके बाद मैं जाऊंगा वॉक पे, फिर आके करूँगा डिनर, फिर होगा मेरा टाइम और फैमिली टाइम। फिर ऑफिस टाइम में बस यही था, मैंने आपको ऑलमोस्ट सारा कुछ बता दिया है ऑन हाई लेवल की क्या रहता है, कैसे काम होता है। अगर आपको और कुछ भी जानना हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। ऑफिस टाइम के बाद मैं क्या करता हूँ उसका अलग से वीडियो बनाऊंगा, इस वीडियो में सब कुछ नहीं बता सकता। चलो तो यार ऑन कॉल हूँ, कुछ कुछ मैसेजेस भी आ रहे हैं, रिप्लाई करता हूँ, फिर डिप्लॉयमेंट ख़त्म करके वॉक पे जाता हूँ। जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then all the best, take care, bye.